बिग बॉस 13 में शनिवार को सल्मान खान ले वीकेंड का वार में घरवालों के साथ मस्ती मज़ाद करते हुए उनकी जमकर क्लास भी लगई कंटेस्टेंट से पूरे हफ़ते का हालचाल लेते समय सल्मान खान उस समय असहज हो गए जब उनकी एक्स गर्फ्रेंड एश्पर याराय बच्चन का जिक्र हुआ सल्मान खान ने शो में सभी कंटेस्टेंट से पूछा कि उन्हें घर में सबसे स्ट्रॉंग कनेक्शन किसका लगता है तो इसके जवाब में ज्यादातर ने शहनाज गिल और पारस छाबडा का नाम दिया इसके बाद सल्मान ने सिधात दे की खेचाई करते हुए कहा कि तुम इन दोनों के बीच में क्यों आ रहे हो सिधात दे ने कहा कि सर आपकी फ्यल्म थी हम दिल दे चुके सनम उसमें अजे देवगन आखिर में एश्वरय राय को ले गए थे क्या आप अजे देवगन पारस सल्मान खान और शेहनास पंजाब की कहते ना कैफ नहीं एश्वरय राय है सिधात की ये बात सुन कर सल्मान थोड़ा सा असहज होए इसके अलाबा सल्मान ने शेपाली बग्गा के उस ट्राइफले को सही ठहराते हुए उनकी तारीफ की जब वो उन्होंने घर की क्वीन बनने के लिए अपना नाम लिया था सल्मान ने शेपाली की तारीफ करते हुए कहा अच्छा हुआ तुम बाकियों की तरफ भेट चाल में नहीं तली इसके बाद देवुलीना भटाचार्य और रश्मी देसाई की भी जम कर क्लास ले गए आपको बता दें कि पूरे हफते बिग बॉस में हाई वाल्टेज ड्रामा देखने को मिला बीबी हॉस्पिटल टास्क से लेकर शेफाली बग्गा के नीजी कमेंड तक सभी चीजों ने घर में बवाल मचाया ये बिग बॉस 13 का पहला वीकेंड वार था तो दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही बागे टीवी और फिल्मी गलियारों से जुड़ी हुई लेटेस्ट गॉसिप जानने के लिए देखते रहें फिल्मी पंचायत